दोस्तो आयूरबेद में सरीर के मालिस यानी मसाज को एक वीसेज महत्व दिया गया है अकाल में आने वाली बृत्था वस्था और अधिक स्रम करने से उने वाली ठकावट को दूर करने के लिए तेल मालिस जरूर करने चाहिए इतना ही नहीं पूरी वीडियो देखिएगा मसाज का मैं बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाला हूँ नित्य तेल मालिस करने से प्रसंता, पुष्टी और आयू की प्राप्ती होती है बराबर तेल मालिस से सुख पुरवक मींद भी आती है और मालिस से तचा भी सुन्दर होती है सरीर भी मजबूत होता है तेल मालिस विसेश रूप से सिर, कान और पैरो की करनी चाहिए वैसे तो पूरे सरीर का ही मालिस होना अच्छी बात है लेकिन कान, सिर और पैरों की विसेश मालिस होनी चाहिए तेल मालिस से हमारे आँखों पर भी विसेश प्रभाव पड़ता है खास करके हमारे आँखों की रोशनियों पर इसलिए वीडियो को पूरा देखना तेल मालिस से तुथाकांदूर होती ही है निरंतर तेल मालिस से मांसपेशिया बहुत ही मजबूत होती है मांसपेशियों के दुरबल होने से सरीर के अंगो में सितीलता यानी कमजोरी आती है नित्य तेल मालिस होने से यह कमजोरी दूर होती है इससे सरीर में सभी इंदरियां परसन होती है और अपने अपने कारियों में लगी रहती हैं सिर कफ का अस्थान है तेल के गुन उस मतलब गर्म होते हैं और सिर पर तेल मालिस करने से कफ का नास होता है क्योंकि तेल सुच महोने से तोचा के छित्रों में प्रवेस होते हैं जिससे यह तेल प्रवेश कर अंदर चला जाता है और गर्म होने से यह तेल विक्रित कफ को दूर करता है कान जो वायू का विषे सस्थान है यानि यदि कानों में नियमित रूप से तेल डाला जाए تو कानों के अंदर की वायू सम्योग में रहती है अर्थात संदूलित रहती है इससे कानों के रोग नहीं होते हैं पैरों के द्वारा ही गमन की क्रिया होती है अर्थात चलने फिरने का काम होता है गती से वायू का प्रकोप बढ़ता है पैरो के द्वारा चलने फिरने से पैरो में वायू का प्रकोप होता है तो वायू रुच्छ होने के कारण पैरो की विवाई फट जाती है मतलब अक्सर देखे होंगे आपने कि बहुत सारे लोगों के पैर फढ़ जाते हैं इसका असर आखों पर भी पढ़ता है आपने बड़े बुजुर्ग से सुना होगा कि आख यदी कमजोर हो जाए तो पैर के तलवे में सरसो तेल की मालिस करनी चाहिए इससे आख की रौसनी बढ़ती है पैरों के मूल से होकर दो सिराएं आखों तक जाती है यदी पैरों में रुच्चता और गंदगी रहे तो वह आखों तक पहुँचती है और आखों की रौसनी गड़बड़ा जाती है इसलिए पैरों की तेल मालिस और सफाई बहुत जरूरी है